आज का दीन बहुत ही महत्वपुन है, बहुत बड़ा है आज 36 गड़ को 7000 करोड रुपे से अधिक की परियोजनों का उपहार मिल रहा है यह उपहार इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए हैं, कनेक्टिविटी के लिए हैं यह उपहार 36 गड़ के लोगों का जीवन आसान बनाने के लिए हैं यहां के स्वास्त सेवाओं को बहतर बनाने के लिए हैं भारत सरकार के इन प्रोजेक्ट से यहां रोजगार के अनेकों नए आवसर भी बनेंगे यहां के धान किसानों, खनीच संपदा से जुड़े उद्दम्यों और टुरिजम को भी इन प्रोजेक्ट से बहुत लाब मिलेगा सबसे बड़ी बात ये कि इन से आदिवासिक छेत्रों में सुबीधा और विकास की नई यात्रा शुरू होगी मैं इन सभी प्रोजेक्ट के लिए 36 गड़ के लोगों को बहुत-बहुत बढ़ाई देता हूँ साथियों भारत में हम सभी का दस्वकों पुराना अनुवव यही है कि जहां इन्फरास्टरक्चर कमजोर रहा वहाँ विकास भी उतनी ही देरी से पहुँचा इसलिए आज भारत उन खेत्रों में अधिक इन्फरास्टरक्चर भी किसित कर रहा है जो विकास की दोड में पीछे रह गए इन्फरास्टर यानि लोगों के जीवन में आसानी इन्फरास्टरक्चर यानि व्यापार कारोबार में आसानी इन्फरास्टरक्चर यानि रोजगार के लाखों नए अवसरों का अन्दिरमान और इन्फरास्टरक्चर यानि तेज विकास आज भारत में किस तन आधुनिक इन्फरास्टरक्चर भीक्सित हो रहा है या 36 गड़ में भी नजर आता है पिछले नव वर्षों में 36 गड़ के हजारों आधिवासी गावों में प्रदान मंत्री ग्रामिन सड़क योजना के तहत सड़के पहुची है भारत सरकार ने यहां करीब साड़े तीन हजार किलोमेटर लंबी नेशनल हाइवे की परियोजनाएं सिकृत की है इसमें से लगबग तीन हजार किलोमेटर की परियोजनाएं पूरी भी हो चुकी है इसी कड़ी में आज राइपूर, कोड़ेबोड और बिलाजपूर, पत्रापाली हाइवे का लोकारपन हुआ है रेल हो, रोड हो, टेलिकॉम हो, हर तरह की कनेक्टिवीटी के लिए पिछले नव साल में भारत सरकार ने 36 गड़ में अभुदपुर्व काम किया है साथियों, आधुनिक इंफ्रास्टेक्टर का एक और बहुत बड़ा लाब है जिस पर उतनी चर्चा नहीं हो पाती है आधुनिक इंफ्रास्टेक्टर का सम्मन सामाजिक न्याय से भी है जो सदियों तक अन्याय और असुविधा जेलते रहे उन तक भारत सरकार आज आधुनिक सुविधाय पहुचा रही है गरीब, दलीद, पिछडे, आदिवासी इनकी बस्तियों को आज ये सडके ये रेल लाइने जोड रही है इन दुर्गम खेत्रों में रहने वाले मरीजों को माता और बहनों को आज अस्पताल पहुचने में सुविधा हो रही है यहाँ के किसानों, यहाँ के मद्दूरों को इससे सीधा लाब हो रहा है नौ साल पहले, 36 गड़ के 20 प्रतिशत से ज़्यादा गाउं में किसी तरह की मोबाइल कनेक्टिवीटी नहीं थी आज ये घटकर लगबग 6 प्रतिशत रह गई है इन में से अधिकतर जनजातिय गाउं है नकसल हिंसा से प्रभावित गाउं है इन गाउं को भी अच्छी 4G कनेक्टिवीटी मिले इसके लिए भारत सरकार 700 से अधिक मोबाइल टावर लगबा रही है इन में से करीब 300 टावर काम करना शुरू कर चुके हैं जिन आधिवासी गाउं में पहुंचते ही पहले मोबाइल सन्नाटे में आ जाते थे आजुनी गाउं में मोबाइल की रिंग टॉन बज रही है मोबाइल करनेक्टिवीटी पहुंचने से कितने ही कामों में अब गाउं के लोगों को मदद मिल रही है और यही तो सामाजिक न्याय है और यही तो सबका साथ सबका विकास है साथियों आज 36 गर्ण दो-दो एकोनोमिक कोरिडोर से जुड रहा है राइपूर धनबाद एकोनोमिक कोरिडोर और राइपूर विशागा पट्टम एकोनोमिक कोरिडोर इस पूरे एक्षेत्र का भाग्य बदलने वाले है यह आर्थिक गल्यारे उन आकांग्शी जिलों से होकर गुजर रहे हैं जिने कभी पिछड़ा कहा जाता था जहां कभी हिंसा और अराजकता हावी थी एकोनोमिक कोरिडोर पर काम शुरू हुआ है बोजिक छेत्र की एक नई लाइफ लाइन बनने वाली है इस कोरिडोर से राइपूर और विशागा पट्टम के बीच का सफर आदा हो जाएगा सिक्स लेन की ये सड़क धमतरी की धान बेल्ट कांकेर की बॉक्साइल बेल्ट और कोड़ा गाउं के हस्त सिल्प की समरूति को देश के अन्य हिस्टों में जोडने का प्रमुख मार्ग बनेगी और मुझे इसकी एक और खास बात बहुत अच्छी लगी ये सड़क बन्य जीवक्षेत्र से गुजरेगी इसलिए इसमें बन्य जीवों की सहुलियत के लिए टरनल और एनिमल पासिज भी बनाए जाएंगे दल्ली राजहरा से जगदलपुर रेलाइन हो अन्ता घट से राइपुर के लिए सीधी ट्रेंज से वा हो इससे भी यहां के दूर सुदूर के ख्षेत्रों में आना जाना और आसान हो जाएगा साथियों भारत सरकार का कमिट्मेंट है कि जहां प्राकृतिक संपदा है वही नए अवसर बने वही जादा से जादा उद्योग लगे इस दिशा में भारत सरकार ने जो प्रयास बिते नव वर्सों में किये हैं उनसे 36 गड़ में अवद्योगी करण को नई उर्जा मिली है भारत सरकार की नीतियों से 36 गड़ के पास राजस्व के रूप में अधिक पैसा भी पहुँचा है विशेसकर माइन्स और मिनरल एक्ट बदले जाने के बाद 36 गड़ को रॉयल्टी के रूप में कहीं अधिक पैसा मिलने लगा है 2014 से पहले के चार वर्षों में 36 गड़ को 1300 करोड रूपे रॉयल्टी के तौर पर मिले थे जबकि 2015-16 से 2020-21 के बीच 36 गड़ को लगबग 2800 करोड 2800 करोड रूपे रॉयल्टी के रूप में मिले हैं डिस्ट्रिक मिनरल फंड की रासी बढ़ने से उन जीलों में विकास का काम तेज हुआ है जहां खनीच संपता है बच्चों के लिए स्कूल हो, पुस्तकाले हो, सडके हो, पानी की व्यवस्ता हो ऐसे कितने कामों में अब डिस्ट्रिक मिनरल फंड का पैसा खर्च हो रहा है साथियो, केंदर सरकार के एक और प्रयास का 36 गड को बहुत लाब हुआ है भारत सरकार के प्रयासों से 36 गड में एक करोड साथ लाज से जादा जंदन बैंक खाते खोले गए है आज इन बैंक खातों में 6,000 करोड रुपे से अधिक जमा है ये उन गरीब परी जनों, उनके परिवार जनों, किसानों, स्रमिकों का पैसा है जो पहले यहाँ वहाँ अपने पैसा रखने के लिए मजबूर थे आज इन जंदन खातों की वज़े से गरीबों को सरकार से सीधी मदद मिल पा रही है 36 गड़ के युवाओं को रोजगार मिले वो स्वारोजगार करना चाहे तो दिक्कत ना हो इसके लिए भी भारत सरकार निरंतर काम कर रही है मुद्रा योजना के तहट 40,000 करोड पे से अधिक्के मदद 36 गड़ के युवाओं को दी गई है ये पैसे भी बिना गरंटी को दिये गए है इस मदद से बड़ी संक्या में 36 गड़ के गाउओं में हमारे आदिवास्य योग यूतियों ने गरीब परिवार के विवाओं ने अपना कुछ काम शुरू किया है भारत सरकार ने कोरोना खाल में देश के छोटे उद्योगों को मदद देने के लिए भी लाखो करोड पे के विशेश योजना बन चलाई है इस योजना के तहट 36 गड़ के करीब दो लाख उद्यमों को लगभग पांच हजार करोड पे की मदद मिली है साथियों हमारे देश में पहले कभी किसी सरकार ने हमारे रहडी पट्री वालों की ठेले वालों की सूद नहीं ली इन में से ज़्यादा तर लोग गावों से ही तो जाकर शहरों में ये काम करते हैं हर रहडी पट्री और ठेले वाले को भारत सरकार अपना साथी समझती हैं इसलिए हमने पहली बार उनके लिए पियम स्वनिदी योजना बनाई बिना गैरंटी के उन्हें रण दिया 36 गण में इसके भी 60 हजार से जादा लाभारती है गामों में मन्रेगा के तहद भी परियाप्त रोजगार मिले इसके लिए भी 36 गण को 25 जार करण रुपिय से जादा भारत सरकार ने दिये हैं भारत सरकार का इस पैसा गामों में स्रमीकों की जेब में पहुचा है दात्यों थोड़ी देर पहले यहां 75 लाभारतियों को आईश्मान कार दिये जाने के शुरुवात हुई है यानि मेरे इन गरीब और आदिवासी भाई बैनों को हर साल 5 लाख रुपिय तक के मुप्त इलाज की गारंटी मिली है 36 गड़ के डेर रजार से जादा बड़े अस्पतालों में वो अपना इलाज करा सकते है मुझे संतोस है कि गरीब आदिवासी पिछडे दलीत परिवारों का जीवन बचाने में आईश्मान योजना इतना काम आ रही है और इस योजना की और एक भी विशेस्ता है अगर 36 गड़ का कोई लाभारती हिंदुस्तान के इसे और राज्य में है और वहाँ उसको अगर कोई परिशानी हो गई तो ये काण वहाँ भी उसका सारा काम पूरा कर सकती है इतनी ताकत इस काण में है मैं आपको विश्वाद दिलाता हूँ कि भारत सरकार इसी सेवा भाव से 36 गड़ के हर परिवार के सेवा करती रहेगी एक बार फिर आप सभी को इन विकास कारियों के लिए बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ बहुत बहुत शुब कामनाई देता हूँ धन्यवाद आपके उजवस्वी उद्बोधन के लिए आभार मानेवर आपका हर शब्द राष्ट्र सर्व प्रत्म का हवान है आपकी जीवन यात्रा माभारती का बंदन है आपकी वानी की प्रकरता में